नमस्कार, मैं दिनेश गिरप Career Soch में आप सबका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब, बहुत आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर जॉब करना चाहते हो। तो जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर जॉब ढूंढ रहे हैं उनके लिए काफ़ी एक अच्छी खबर लेके मैं आज के ये वीडियो में आपके सामने आया हूँ। और ये एक खबर ये है कि कैबिनेट ने National Recruitment Agency बनाने के लिए अनुमति दे दी गई है। अब तक होता क्या था कि जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट में जॉब करना चाहता था तो वो क्या होता था कि उसके लिए एक नहीं, दो नहीं, बहुत सारे एग्ज़ाम्स, अलग-अलग exams, depending on where exactly you are seeking job, depending on that बहुत सारे अलग-अलग एग्ज़ाम्स देने पड़ते थे। जैसे SSC हो गया या फिर सेंट्रल या फिर Railway बोर्ड हो गया। तो अलग-अलग डिपार्टमेंट के अंदर आपको जो डिपार्टमेंट में आपको काम करना है तो अलग-अलग एजेंसीज हुआ करती थी एग्ज़ाम्स लेने के लिए। तो उससे होता क्या था कि कैंडिडेट्स को एक तो अलग-अलग एग्ज़ाम सेंटर्स में जाना पड़ता था, एग्ज़ाम्स देने के लिए फॉर्म भरना पड़ता था जिसमें उनके पैसे खर्चे होते थे। उतना ही नहीं तो वो जो एग्ज़ाम सेंटर होते थे, they these exam centers are located far off from the rural places especially. तो होता क्या था, ये बड़ी कैंडिडेट्स को बहुत दिक्कतें होती थी। तो ये सब ध्यान में रखते हुए कैबिनेट ने एक National Recruitment Agency का निर्माण करने के लिए मंजूरी दी है। तो ये एजेंसी जो है वो एक नेशनल eligibility test और Common Eligibility Test रादर वो कंडक्ट करेगी ये सारे टाइप ऑफ जॉब्स के लिए। Group B और ग्रुप सी में टेक्निकल जॉब छोड़ के जितने भी जॉब्स हैं उनके लिए ये Common Eligibility Test एप्लीकेबल होगा और ये टेस्ट का जो स्कोर है वो तीन साल के लिए वैलिड होगा। मतलब एक बात तो ये है कि कैंडिडेट्स को अब अलग-अलग एग्जाम्स देने की ज़रूरत नहीं है। अलग-अलग एजेंसीज़ को सेम एलिजिबिलिटी होते हुए भी अलग-अलग एजेंसीज़ को एग्ज़ाम कंडक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे रिसोर्सेज बच जाएंगे। जो कैंडिडेट का खर्चा होता था, ट्रैवल का खर्चा होता था, लॉजिंग का खर्चा होता था और वक्त जो उनको लगाना पड़ता था ये सारे एग्ज़ाम्स में, वो बच जाएगा। और कैंडिडेट्स कितनी भी कितने कितनी बार भी ये एग्ज़ाम दे सकता है। ऑब्वियसली जो अपर एज लिमिट होती है जॉब्स के लिए उसके तहत रह के कैंडिडेट्स कितनी भी बार ये एग्ज़ाम दे सकता है। तो ये एग्ज़ाम का जो स्कोर रहेगा वो तीन साल के लिए वैलिड है। तो एक बार आपने ये एग्ज़ाम क्लियर किया, फिर उसके बाद अलग-अलग एजेंसीज को अप्लाई करने के लिए आप एलिजिबल हो जाते हो।
ये जो National Recruitment Agency बनाई गई है और ये जो Common Eligibility Test हो, होने वाला है, उसका फ़ायदा जो गांव में, दूर दराज के गांव में जो लोग रहते हैं, रिमोट प्लेसेस में जो लोग रहते हैं और जो वुमेन्स है उनको ही उनको बहुत होने वाला है, क्योंकि ये प्लान है कि हर एक डिस्ट्रिक्ट में इस एग्ज़ाम जो कंडक्ट करेगा उस वैसे एक सेंटर्स बनाए जाएंगे। तो आपको ये एग्ज़ाम देने के लिए कहीं दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, मतलब आप अपने डिस्ट्रिक्ट में ही ये एग्ज़ाम दे सकते हैं। और जैसे कि मैंने कहा कि एक बार एग्ज़ाम आप क्लियर कर लें तो तीन साल तक ये स्कोर वैलिड रहता है। तो अलग अलग एजेंसियां जो होती है, जैसे Railway Recruitment Board हो गया, Staff Selection Committee जो है वो हो गई, तो अलग अलग मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़ है, तो अलग अलग मिनिस्ट्री जो अलग अलग एग्ज़ाम्स एजेंसीज जो जिनके हैं ये recruitment एजेंसीज, वो सारे recruitment एजेंसीज ये स्कोर जो है वो एक्सेप्ट कर लेंगे। Once you apply to this agencies then वो अपना आ, कोई जो नेक्स्ट लेवल का एग्ज़ाम है वो कंडक्ट कर सकते हैं। ये जो प्रोसेस है वो recruitment साइकिल जो होता है वो recruitment साइकिल के लिए काम कर देगा। मतलब आप एक एग्ज़ाम दे दो, फिर वो एग्ज़ाम का जो टेस्ट रहेगा, Common Eligibility Test का जो स्कोर रहेगा वो बहुत सारी एजेंसीज एक्सेप्ट करेंगे। कई सारी एजेंसीज ऐसी है जिन्होंने कहा है कि हम कोई दूसरा लेवल एग्जामिनेशन का, मतलब दूसरे कोई टेस्ट हम लोग नहीं लेंगे, one they will directly accept this course and they go ahead with the recruiting candidates. तो बहुत ही कम हो जाएगा एक recruitment साइकिल जो होता है। और दूसरी अच्छी बात है कि मल्टीपल लैंग्वेजेस में ये टेस्ट होगा, तो वो भी candidates के लिए आसानी होगी। गवर्नमेंट ने इस पर्टिकुलर एजेंसी के लिए 1517.57 करोड़ रुपीस सेट असाइड किए हैं, एक एक उसका प्रावधान किया है। 1517 crore is not a small amount, और ये जो अमाउंट है वो तीन साल तक यूटिलाइज होगा एग्जामिनेशन सेंटर्स एस्टैब्लिश करने के लिए। टोटल 117 डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जिन्होंने जहां पे ये पहले एग्जामिनेशन सेंटर्स सेटअप किए जाएंगे, तो ऑब्वियसली बहुत ही अच्छा होगा उन डिस्ट्रिक्ट के candidates के लिए। तो एप्लीकेशन प्रोसेस एकदम सिंपल है। जो candidate एग्ज़ाम को अपीयर करना चाहता है वो एक सेंट्रल पोर्टल होगा जहां पे मोस्ट ऑफ द केसेस में आजकल जितने भी ऑनलाइन एग्ज़ाम्स होते हैं उनकी जो प्रोसीजर होती है वैसे ही कुछ एक सेंट्रल पोर्टल होगा जहां पे candidate अपना जो आ, सेंटर है वो सेंटर कौन सा सेंटर उसको नज़दीक है वो सेंटर सेलेक्ट करेगा, उसके हिसाब से वो सेंटर अवेलेबल है तो उसको वो दिया जाएगा, नहीं तो दूसरे ऑप्शंस एक्सप्लोर किए जाएंगे। तो प्लान ये है कि हर एक डिस्ट्रिक्ट कवर करना है इंडिया का, ताकि आसानी हो लोगों को ये सारे एग्ज़ाम्स देने में। और फिर इनिशियल फेज़ में तो जो Staff Selection Commission है या Railway Recruitment Board है या Institute of Banking Personnel Selection जो एजेंसी है, वो एजेंसीज, ये तीन एजेंसीज है, वो स्कोर्स एक्सेप्ट करने लगेंगे और धीरे धीरे करके सारे एजेंसीज, Recruitment Agencies गवर्नमेंट के जो है वो उसके अंदर लाए जाएंगे। बहुत ही आसानी होने वाली है, बहुत ही अच्छा कदम है गवर्नमेंट का National Recruitment Agency फॉर्म करने का। और आशा करते हैं कि स्पेशली जो गांव में लोग रहते हैं उनको बहुत ही आसानी होगी और ये अच्छी तरह से इम्प्लीमेंट होगा। सो गाइज़, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, कुछ उसका उससे कुछ आपका फ़ायदा हुआ रहेगा। आ, ऐसे ही करियर के लिए अलग अलग वीडियोस के लिए, करियर रिलेटेड अलग अलग वीडियोस के लिए आप मेरा चैनल जो है वो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और please share this video as much as possible so that those who are willing to you know uh, join this government services get to know about this recent happening. Thank you so much. Take care.